हेलो दोस्तों आपका स्वागत है मेरे यूटूब चैनल पर लर्न इंगलिस वित नभीन सचान अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए माई यूटूब चैनल तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ बैलड से इंपोर्टेंट कुछ क्वेस्चन से जो आपके एक्जाम के लिए बहुत जादा इंपोर्टेंट है तो चलते हैं फर्स्ट क्वेस्चन पर ज़्यादा देर न करते हुए जो फर्स्ट क्वेस्चन है यहाँ पर वह दा लिटरल मीनिंग ऑफ आ बैलड इस किसी भी लिटरल मीनिंग क्या है तो आपके लिए आंसर लगा हुए यहाँ पर पहले से अ ड़ॉंस एडंस सॉंग इस देल नेंग ऑफ देल बैलड इस संग उप दॉप दॉप याद रखना है आपको हार्प यहाँ पर फिलोगा दूसरा थड क्वेस्चन है आपका दा बैलड में रङस्ता को में लोल कें चाहिं टा इस्तिंजा की अवलोग पाले मैंने जो siWhat कष़ें यहां सब्सुनहैं पर इससे बता है तो यह उसे कें से बता होग winter फंड फॉलोंग आ्र्लीएस्तिमा जह से cuerpo वलों के जओ आरणे आर्लस पालड है कौन सा है तो Chevy Chess is the earliest ballad question number 5th किया रहा है name the writer of the famous ballad name the writer of the famous ballad Lawch in War Sir Walter Scott is the writer next की बात करें the rhyme of the ancient Wagner was written by Joe ancient Wagner थे उनकी rhymes कौन से थे William Marginal a ballad is written in जो ballad होता है रिटें होता है I am back meter में in the rhyme of the ancient mariner, the ancient mariner tells his story to a wedding guest की story बताते है the ballads were written and sung even before तो Chaucer period इसको correct option है last question है what is the meaning of the law ballad देंस मर्सी तो इसके meaning से a beautiful lady without mercy तो इसके मीनिंग से इस तरह से ये important questions थे ballad से related ये questions आप पढ़ लेते हैं तो आपके TGT exams में PGT exams में जरूर पूछे आते हैं और English literature में भी कापी पूछे आते हैं तो ये important questions थे ballad से related अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीस दोस्तों लाइक कीज़ेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीज़ेगा और शेयर जरूर कीज़ेगा ताकि आपकी अनफ फ्रेंडों को भी मदद मिल सके थैंक्स पर वाचिग माई देर फ्रेंडों को सब्सक्राइब को सब्सक्राइब कीज़ेगा